Cholesterol kam karane ke lie kya khaen? Cholesterol बढ़ने की समस्या अक्सर अस्वस्थ जीवन शैली, अनहेल्थी लाइफस्टाइल जीने की वजह होती है, जैसे अत्यधिक तले भुने और वसायुक्त भोजन का सेवन करना और व्यायाम और शारीरिक गतिविधि आदि न करना। High Cholesterol के अन्य कारण हैं मोटापा, धूम्रपान, शराब, उम्र बढ़ना। उम्र बढ़ने के साथ नसें भी सिकुड़ने लगती हैं। जेनेटिक्स जेनेटिक्स और कुछ अन्य बीमारियों के कारण जैसे मधुमेह, उच्च रक्तचाप और किडनी या लीवर डिजीज आदि। Cholesterol खून में पाया जाने वाला एक वसायुक्त पदार्थ होता है जिसका काम होता है कोशिकाओं को बनाना और संभालना और सूरज से विटामिन डी लेना। लेकिन जब शरीर में Cholesterol की मात्रा एक निश्चित सीमा से अधिक हो जाती है तो यह शरीर के लिए हानिकारक साबित होने लगता है, कई गंभीर समस्याओं को जन्म दे सकता है। शरीर में जरूरत से ज्यादा Cholesterol बढ़ने को मेडिकल भाषा में हाइपरचोलेस्टेरोलेमिया कहते हैं। यह अतिरिक्त Cholesterol खून की नसों की दीवारों में जमा होने लगता है, जिसके कारण खून के प्रवाह में रुकावट पैदा होने लगती है और हार्ट डिजीज होने की संभावना बढ़ जाती है। धनिया के बीज शोधों से यह पता है कि धनिया के बीज टोटल Cholesterol, एलडीएल खराब Cholesterol और ट्राइग्लिसराइड्स ट्रिग्लिसराइड्स के लेवल को कम करने में मदद करते हैं। धनिया के बीजों में हिपोग्लिसेमिक इफेक्ट्स भी होते हैं जो मधुमेह को नियंत्रित करने में फायदेमंद हैं। प्याज High Cholesterol को नियंत्रित करने में लाल प्याज काफी फायदेमंद होती है। हांगकांग में हुए एक शोध के अनुसार लाल प्याज बैड Cholesterol को कम करके गुड Cholesterol के लेवल बढ़ाता है। इससे हार्ट डिजीज होने की संभावना काफी कम हो जाती है। एक एक चम्मच प्याज के रुपए और शहद को मिला लें। इसे रोज एक बार सेवन करें। आंवला आंवला शरीर में प्राकृतिक हाइपोलिपिडेमिक एजेंट की तरह काम करता है और सीरम में लिपिड की मात्रा को कम करता है। International journal of medical research and health science में पब्लिश हुए एक शोध के अनुसार आंवला के हमारे शरीर पर एंटी हाइपरलिपिडेमिक, एंटी एथेरोजेनिक और हाइपोलिपिडेमिक प्रभाव होते हैं। एक चम्मच सूखे आंवला के पाउडर को एक गिलास गर्म पानी में मिला लें। इसे रोज सुबह खाली पेट पिएं। सेब का सिरका सेब का सिरका हमारे शरीर के टोटल Cholesterol और ट्राइग्लिसराइड के लेवल को कम करने में मदद करता है। इसके साथ ही यह अन्य परेशानियों जैसे एसिड रिफ्लक्स, अम्ल प्रतिवाह, उच्च रक्तचाप, गाउट, सांस के संक्रमण को ठीक करने का अच्छा घरेलू उपचार है। एक चम्मच ऑर्गेनिक एप्पल साइडर विनेगर को एक गिलास पानी में मिला लें। इसे कम से कम एक महीने के लिए दिन में दो बार सेवन करें। संतरे का जूस High Cholesterol को प्राकृतिक रूप से कम करने के लिए रोज तीन कप संतरे के जूस का सेवन काफी कारगर नुस्खा है, क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में विटामिन सी, फोलेट, फल और फ्लेवोनॉइड्स होते हैं।
American Journal of Clinical Nutrition में पब्लिश हुई एक रिसर्च के अनुसार रोज 750 मिलीलीटर शुद्ध संतरे के जूस का सेवन करने से High Cholesterol के मरीजों में गुड Cholesterol का लेवल बढ़ता है, जिससे उनके बैड और गुड Cholesterol का अनुपात ठीक हो जाता है। हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल हैशमी वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें और पाएं हर समस्या का घरेलू इलाज।